कि मोदी जी ने श्री लंका की बिजली बोर्ड पे प्रेशर डाला उनके राष्ट्रपती के मार्फत की विंड पावर प्रोजेक्ट का काम श्री लंका में अडानी ग्रूप को दे दिया जाए। हमारे देश के भारत जैसे महान देश के प्रधान मंतरी किसी कमपनी के एजेंट के रूप में काम कर रहे है कि ठेका अडानी ग्रूप को देलवा दिया जाए। के दोशी कौन कौन है। कि इस धर्ती के नीचे उसमें करप्शन है। कि आईडी ने स्टेट बैंक को बुला के पूछा कि विद्ध मंतराले में बैठे कौन से मंतरी आपके उपपर दबाव डाल रहे हैं कि आप अडानी को लोन देओ। हमने देखा कि एनफोर्स्मेंट डायरेक्टरेट आज सरकार की एनफोर्स्ट डायरेक्टिव्ज की एक संस्ता बन गई है। E.D. had become enforced directives from the Modi government और हम पूछना चाहेंगे एनफोर्स्मेंट डायरेक्टरेट से कि आपके enforced directives जो आपको मिलते हैं मोदी सरकार से हम पूछना चाहेंगे सरकार से भी कि कुछ मामलों में आपकी इतनी लंबी और इतनी गहरी चुप्पी क्यों हैं कौन लोग है सरकार में जो आपको ऐसा करने से रोक रहे हैं साथियों पिछले आठ साल में हमने देखा कि भारत सरकार के जो भी जूटे ब्रामक क्लेम्स थे वो एक-एक करके डहते रहे पिछले दो सब्दा में कॉंग्रेस पार्टी के पूर्वध्यक्ष और हमारे नेता श्री राहूल गांदी जी को चौपन गंटे तक की एडी ने पूछता आज की पर दो मामले आपको बहुत-बहुत लेटेस्ट मामले आपके सामने रखोंगा वहाँ पे एडी चूप है हम पूछना चाहते उन मामलों में इतना सननाटा क्यों है भाई पहला मामला आता है ये मैं भी नहीं कह रहा सरकार भी नहीं कह रहा и देश का कोई agency नहीं कह रही पर Sri Lanka की State-owned Sri Lanka की सरकारी electricity board जिसका नाम है Ceylon electricity board उसके chairman जो उनकी बिजली आपूर्ती करती है श्री लंका में उसके चेर्मेन वहां की संसत के सामने खड़े होके कोई छोटी मोटी जगा भी नहीं श्री लंका की संसत के सामने खड़े होके कहते हैं कि हमारे राष्ट्रपती श्री राजपक्षा श्री लंका के राष्ट्रपती श्री राजपक्षा को मोदी जी ने प्रे बिजली विभाग के चेर्मेन कह रहे हैं कि मोदी जी ने श्री लंका की बिजली बोर्ड पे प्रेशर डाला उनके राष्ट्रपती के मार्फत की विंड पावर प्रोजेक्ट का काम श्री लंका में अडानी गुरूप को दे दिया जाए मैंने भी नहीं का ये ये उनके बिजली बोर्ड के चेर्मेन कह रहे हैं क्या हमारे देश के प्रधान मंत्री प्राइवेट पार्टी को ठेका दिलाने के लिए बने है क्या हमारे देश के भारत जैसे महान देश के प्रधान मंत्री किसी कंपनी के एजेंट के रूप में काम कर रहे है कि ठेका अडानी गुरूप को देलवा दिया जाए क्या एडी और अधर एजेंसीज ने इस पे जाच करना उप्युक्त नहीं समझा वहाँ पे इतनी खामोशी क्यों रखी गई अरे हम तो चौपन घंटे की जाच करके भी आगे और आगे भी हर अगनी परिक्षा दे देंगे हमें कोई चिंता नहीं है पर वो लोग जिनका नाम श्री लंका के बिजली बोर्ड के चेर्मेन पार्लियमेंट के सामने कहते हैं कि मोदी जी उन पे दबाव डाल रहे है श्री लंका की सरकार पे कि विंड पावर का प्रोजेक्ट अडानी को दे दिया जाए क्या उनके उपर एडी की पूस्ताच नहीं होनी चाहिए क्या एनफोर्समेंट डाइरेक्टरेट जो की आज सरकार की एनफोर्सिंग डाइरेक्टिव्स बन चुकी है क्या उन्होंने इस पे संग्यान लेके मोदी जी को समन दिया क्या इसकी जाँच की कि क्या इस बात में कितनी सच्चाई है कि श्रिलंका का बिजली बोर्ड का चेर्मेन खुले आम अपनी संसद में बोलते हैं कि मोदी जी उन पे दबाव डालते हैं उनके राष्ट पती पर कि विंड एनर्जी का प्रोजेक्ट अडानी को दे दिया जाए क्या इस बात में इस बात का संग्यान इडी ने लिया इतना सन्नाटा उनमें इस बात के लिए क्यों रह गया कौन उनको रोक रह था ये तो हो गया पॉइंट नंबर वन दूसरा पॉइंट भी लाया हूँ और दो ही पॉइंट की बात करूँगा जैसे ही 2014 में मोदी जी ने सत्ता संबाली उस 2014 में सत्ता संबालते ही State Bank of India ने एक Draft M.O.U. बनाया और उस Draft M.O.U. के तहट एक बिलियन डॉलर एक बिलियन डॉलर अर्थाथ 7,825 करोड रुपया उस M.O.U. के तहट State Bank ने और दुनिया के सारे बैंकों ने एक कंसोर्शियम बना के अडानी को फंडिंग देने का सोचा और ये कहां पे फंडिंग दे रहे थे अडानी को Australia में माइन्स के लिए जब इसका विरोध देश में हुआ जब इसका विरोध ऑस्ट्रेलिया में हुआ तो इस M.O.U. को निरस्ट कर दिया बात यहीं खतम नहीं हुई उसके पश्चाद 2020 में पुन State Bank of India ने 5,000 करोड का फंडिंग का प्रपोजल अडानी कैमीर चेल कोल प्रजेक्ट इन ऑस्ट्रेलिया जब इसका भी वहाँ पे क्लाइमेट एक्टिविस्ट ने विरोध किया जब इसका भी वहाँ पे इन्वेस्टर्स लाइक M.O.D. और A.X.A. ने विरोध किया तो State Bank ने इसको भी बहुत अभी इसका क्या इस्तिती है मुझे नहीं पता सत्ता संभालते ही 7,825 करोड का 1,000,000,000 का फंडिंग अडानी को आस्ट्रेलिया के माइन्स में देने का निन्ने किया M.O.U. बनाया State Bank ने विरोध हुआ तो उस M.O.U. को वहीं रोग दिया 2020 में पुना उस्ट्रेलिया की एक कोल माइन्स के लिए 5,000 करोड की फंडिंग का निन्ने State Bank of India करती है जब इसका विरोध वहां के इन्वेस्टर्स करते है तो वो डील स्टक हो जाती है अभी इस डील की क्या इस्तिती है हमें नहीं पता हमारा सवाल है क्या इडी ने कभी अडानी को बुला के पूछा कि आप किस से प्रेशर डलवा रहे हो State Bank of India से लोन लेने के लिए क्या इडी ने State Bank को बुला के पूछा कि वित्द मंत्राले में बैठे कौन से मंत्री आपके उपर दबाव डाल रहे हैं कि आप अडानी को लोन दो और ऐसे और भी कई किस से लिस्ट बहुत लंबी है पाच शे इश्यूज आपको जस्ट पासिंग रिमार्ग कर रहा हूं क्या इडी ने कभी इश्वर अप्पा को बुला के पूछा कि ये 40 परतिशत कमिशन जो करनाटक सरकार ये मैं नहीं कह रहा हूं के Contractors Association के चेर्मेन ने प्रेस वारता करके बोला क्या इडी ने बोमई हिसाब को बुला के पूछा करनाटक के मुख्यमंत्री को क्या आपके उपर चार्ज है क्या आप जो भी काम करते हो उस पे 45 परतिशत कमिशन लेते हो क्या वहाँ पे इडी ने पूस्ताच की क्या इडी ने कभी बुला के मद्यपरदेश के मुख्यमंत्री को पूछा कि व्यापम के घोटाले के दोशी कौन-कौन है क्या इडी ने कभी हेमंद बिश्व सर्मा को बुला के पूचा कि ए पीपी कित का घोटाला कैसे हुआ क्या E.D. ने गोवा सरकार को बुला के पूचा जब सत्यपाल मलिक ने स्वयम जो कि गोवा के गवर्नर थे कहा पुब्लिकली कि गोवा सरकार जो भी करती है इस धर्ती के नीचे उसमें करप्शन है इतना सन्नाटा वहाँ E.D. को क्यों आ जाता है ऐसा उनके उपर क्या दबाव है हम पूचना चाहते हैं तीन सवाल सरकार से पहला कि भारत जैसे महान लोकतांत्रिक देश के प्रधान मंत्री एक इंडिवीज्वल कंपनी की पैरवी विदेशी सरकार को क्यों कर रहे है इस बात का संग्यान कौन लेगा हम पूचना चाहते हैं कि कौन से मंत्री और बिरोक्रेट्स E.D. के उपर इस इन्वेस्टिगेशन को नहीं करने का दबाव डालते हैं हमारा दूसरा प्रश्ण है कि क्या E.D. अडानी ग्रुप को बुला के पूचेगा कि आपको 7,825 करोड रुपे की 1 बिलियन डॉलर की फंडिंग का स्टेट बैंक M.O.U. साइन करता है और उसको जब चारो तरफ से दबाव आता है तो उसको निरस्ट किया जाता है पुना 5,000 करोड का लोन देने का एक M.O.U. वापिस बनाता है फिर जब इन्वेस्टर्स विरोध करता है तो उसको वापिस कैंसिल करता है कौन लोग है वित्त मंत्राले में और प्रधान मंत्री कार्याले में बैटे हुए जो स्टेट बैंक पर दबाव डालते हैं बार बार कि अडानी ग्रुप को फंडिंग की जाए क्या E.D. ये संग्यान लेगा हमारा तीसरा सवाल है कि क्या E.D. की विश्वसनियता दूमिल नहीं होती है जब E.D. सिरफ निराधार बिना तार्क के बिना सबूत के विपकसी दलों के नेताओं को सुबे से शाम बुलाके रात के डेड़ डेड बजे तक साड़े बारा एक एक बजे तक पूस्ताज करता है क्या उनकी विश्वसनियता इन केसेज जो मैंने आपके सामने रखे दो तो बड़े केस और बाकी स्टेट गवर्मेंट्स में जो करप्शन क्या खूले आम नंगा नाच हो रहा है क्या उसमें E.D. ने अभी तक कोई भी जाच की